हेलो एवरीबड़ी इजी कौन के यूट चैनल में एक बार फिर से आपका बहुत-बहुत स्वागत है यह सौफ़वेर के बारे में हमने अभी तक स्टॉक कैसे डालना टारगेट स्टॉप लॉस बफर कैसे डालना रेंज की विट्स को कैसे फिल्टर करना स्टॉक प्राइस के इस अपसे और नमबर एफ ट्रेड़ को कैसे लिमिट करना यह सारी चीज़े देख लिया अगर आप पहली बार ये वीडियो देख रहा है तो नीचे description में मैंने बाकी वीडियो उसकी link डाल रही है पहले वो देखे और फिर ही इस वीडियो पर जम करें क्योंकि बाकी features मैं पहले वाले वीडियो में बता चुका हो और ये वीडियो में मैं आपको यह दूर radio बटन से उनसे क्या functionality ensure हो दिए वो मैं आपको बताऊंगा सबसे पहला radio बटन है हमारा option है पेपर ट्रेडिंग और रियल मार्केट ट्रेडिंग के बीच में अगर आप चाहते हो कि आपको बस सिस्टम को देखना है कैसे काम करता है क्या करता है क्या करेगा कैसे परफॉर्म करें तो आप इसको प पेपर ट्रेडिंग और कोई ट्रेड प्लेस नहीं होंगे तो इसी तरीके से हमारा दूसरा मोड है रियल मार्केट ट्रेडिंग जो पेपर ट्रेडिंग मोड के option में है याद रखे कि यह सारे मोड एक दूसरे के option में paper या real market smart risk management या फिर predefined quantity दोनों में से को एक ही सिलक करना आप चाहते हो कि अगर आपके एकाउंट में यह जो भी पैरामिटर्स आपने डाले उसके इसाप से ट्रेडिंग हो तो आप रियल मार्केट ट्रेडिंग सिलेक कर सकते हो और यहां पर जो भी अपने कि आप बता रहों कि मुझे हर स्टॉक में यहां पर जितने भी स्टॉक डाले हैं उसमें एक पर्टिकुलर कॉंटिटी से ट्रेड करना है मैंने यहां पर डाल दिया आठ आप कुछ भी डाल सकते हो आठ दस बारा पंदरा सोला सत्रा पचास साथ तीनसो चार्सो पांसो हजार आपके कैपिटल के इसाप से आप कितनी भी कॉंटिटी डाल सकते हो हर स्टॉक में उतनी कॉंटिटी से ट्रेडिंग स्टार्ट होगी इनीशल ट्रेड उतनी कॉंटिटी से लिया जाएगा बाकी के ट्रेड की कॉंटिटी आगे वाले मोड से डिसाइड होगी तो यह है प् maximum risk per script याद रखिए कि यह risk जो है वो per script है ना की total risk मतलब यहाँ पे आप अगर मान लो लिखते हो 50 रुपए और आपने तीन stocks एड किये तो आपका total risk होगा 500 रुपए जितने वे stocks आपने एड करते हो उतने टाइम्स यह risk होगा आपका यह per script मतलब intervals में 50 का risk लेगा TCS में 50 का risk लेगा और M&M Finance में 50 का risk लेगा सारी quantities और यह सब कुछ decide stop loss के हिसाब से आपके risk के हिसाब से software करेगा कि कौन से stock में कितनी quantity trade करने पे सारे maximum trades तक जितने भी traders होते हो सारे stop loss अगर hit हो जाए तो आपको वो script में कितना loss होगा वो maximum value आपको यहाँ पे डालनी है और इससे अदर रिस्क आपको post कभी नहीं होगा यह software इस तरीके से quantity decide करके ensure कर लेगा next जो आपका option है वो है fixed quantity या increasing quantity कभी यह होता ही कि एक बार आपने breakout trade किया दूसरी बर breakout trade किया तीसरी बार किया तीनों बार сл खा गया और चौथी बार अच्छा breakout दे दिया चौथी बार के breakout के profit के बाद भी आप पिछले तीनों ब्रेक आउट के loss की वज़े से जीरो तुजीरो रहरे आपका ना प्रॉफिट हो रहा है ना लॉस हो रहे सिर्फ ब्रोकरे जा रहे तो इस प्रॉब्लाइम को टैकल करने के लिए हम क्या करते हैं कि कि एक मोड लगा देते हैं जिसमें क्या होगा हर नेक्स्ट ब्रेक ने भेजसर उने पहला को ट्रेड लिए और स्तॉप लिस्फमें रिकाउट में एक मोड लिए इसको देखने के लिए हम लोग चले जाथे आंडेवल के एक लंबे 1-5 risk reward के साथ तो यहां पे एक short trade हुआ आपका target achieve नहीं होता क्योंकि 1-5 बहुत बड़ा होता है और इसके बाद आपका sell it हो गया और एक long trade हुआ तो यहां पे अगर short trade आपने 10 quantity से किया होता तो long trade 20 quantity से होता और 20 quantity वाला profit आपके 10 quantity वाले loss को बड़े आसानी से cover up कर लेता इस चीज़ को करने के लिए हम लोग increasing quantity वाला mode चलाते हैं अगर आपको चीए कि हर trade में same quantity से ही trading करी जाए हर counter trade को same quantity से किया जाए तो आप fix quantity वाले mode में चला यह quantity increase नहीं होगी हर बार सेम quantity रहेगी नेक्स जो हमारा mode हो है single target mode और continuous mode कभी क्या होते हैं कि एक बार मानलों कर इसको आप one is to two वाले one is to one वाले risk reward के साथ चला रहे होते तो यहां पर आपका target अचीव हो जाता तो अगर आपने single target mode में चलाया होता तो एक बार target होने के बाद वो वो स्टॉक में ट्रेडिंग करना छोड़ देता है software वो स्टॉक में ट्रेड नहीं करता तो यह पहला आपका target हो जाता और फिर next जो भी breakout होता उन सबको हमारा software इग्नोर कर देता एक बार target होने के बाद वो स्टॉक में ट्रेडिंग बंद हो जाती अगर आप continuous mode में चलाते हो तो until and unless आपका max trades का limit पहुचे बले ही आपके target होया stop-loss हो वो आपके trades लेता जाएगा जब तक आपका number of trades in that particular stock maximum trades तक ना पहुचे यह difference था single target और continuous mode के बीच में next हमारा जो mode है वो है book profit और trailing SL या फिर exit all at target exit all at target में यह चीज होती है कि जब target होता है तब सारी quantities exit हो जाती है चाहे आपने पांच से रखाओ दस से ले रखाओ 25 जितने भी quantity से आपकी position खुली है वो सारी target पे exit हो जाएगी और कोई quantity remaining नहीं रहेगी अगर आपको कभी target open रखना हो में चीज टार्गेट वाले वीडियो में बताना बूल गया था कि कभी किसी को target open रखना हो कि फुल डे जितना ही मोमेंट होगा रेंज के बार वह कवर करना है तो यहां पर टार्गेट में आप बहुत बड़ी वैल्यू डाल सकते हो मानलों कि पंदर आज़र परसेंटें डाल दी जो कभी अचीव नहीं करने वाला स्टॉक अगर अचीव कर लें तो बहुत अच्छी बात है बहुत अच्छा प्रॉफिट हो जाएगा पर यह चीज कभी अचीव नहीं करने वाला इसका मतलब आप एक टार्गेट ओपन रखर हो स्टॉक रेंज के बार जो भी मोमेंट करेगा वह सारा आपके प्रॉफिट म पर्षेंट रखा है तो 5% ऑफ दी कॉंटिटी सॉफ्ट ने 20 से टेड लगा रहा है तो मुलब 10 कॉंटिटी अगर सौ से लिया तो 50 कॉंटिटी 50% ऑफ दी कॉंटिटी टार्गेट पे स्क्वेर ओफ हो जाएगी और बाकी 50% में आपका एक ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लग दिया जाएगा और फिर ट्रेलिंग जो परसेंटेज यहां पर बताते हो उसे इसाब से स्टॉप लॉस ट्रेल होता जाएगा फॉर दी रेस्ट ऑफ दी तो यह था हमारा एक्जिट टार्गेट मलब एक्जिट टार्गेट करोगे तो ट्रेलिंग एसल वाला फंक्शन अप अपने आप गायब हो जाएगा आप जैसे यह मोड से लेकर तो आपको यह फिल्ड मिल जाएगी यहां पर आप अपना ट्रेलिंग एसल का परसंटेज दाल सकते हो अगर आप चाहते हो कि ट्रेलिंग एसल भी ना रहे आफ्टर 50 परसंट आपको बड़ा नंबर डाल दो कैसे त्रेंग किया जए कैसे टारगेट फॉप लॉसट किया जाय कैसे कैसे रेंज को फील्टर किया जए कैसे माक्स ट्रेंड को मुट किया जय की पेपडल करनी है करनी è याद रखिए Smart Risk Management System हर चीज फिक्स कौंटिटी इंक्रीजिंग कौंटिटी एक सीड करता है कि आपका Max Risk पर स्क्रिप्ट कभी इससे ज्यादा ना हो next आपको कुछ भी नहीं करना आप यहां पर अपना क्लाइंट डाल दीजिए याद रखिए क्लाइंट डालें और आप अपना पासवर्ट डालके स्टार्टल को पे क्लिक कर दीजिए यह जो भी रेंज रेकॉर्ड होगी टाइम में उसको यह पेरामीटर के साथ फॉलो करेगा सौफ्ट्वेर 100% के साथ इसमें रेट करेगा और जो भी रिजल्ट होगा वह आपको आपको अपके अठाउन में दिख जाएगा अगर आप में चला रहे हो तो आपको यह ब्लाक स्क्रीन में सारे दिख जाएंगे लिए सारे मोड प्यक्राइब करते हैं अगर आपको किसी भी मोड में कोई भी डाउट लग तो नीचे comment section में मुझे बताईए या फिर मेरा WhatsApp नमबर भी मैंने description में डाल रखा है आप बंदास मुझे call करके message करके आप अपने doubts पूछ सकते हैं जहां तक मुझे बता हैं मैंने सारे aspects cover up कर दिये है एक और बात कि जो भी trade software से लिए जाएंगे उन सब को 3-10 पे long trades को और 3-11 पे short trades को जो भी आपकी position open पड़ी है उन सब को software automatically square off कर देगा वेट नहीं करेगा कि ml square off का time हो और broker square off करे 3-10 और 3-11 को software से सारे trades अपने आप square off हो जाएंगे तो यह थी हमारी software के बारे में general information अगर आपको software पसंद आया आप ऐसा range breakout software यूज करना चाहते हैं तो हमें contact कीजिए नीचे हमारी contact information दे रखिए हमारी website की भी link है मैंने अपना WhatsApp नमबर भी डाल रखा है Alice Blue के साथ आपका account होना चाहिए जीरो ता या Alice Blue दोनों में मारा software काम करता है अगर आपके पास Alice Blue के और software के बारे में जानना है तो हमारी website पर जाहिए हमने सारे software देखने वाले हैं इसी वीडियो explanatory वीडियो वाली series को हम लोग continue करेंगे उसमें आपको option trading software जो index options होते हैं उसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ तो वो काफी एक अच्छा software है बहुत ही profitable है बस options की थोड़ी basic knowledge जी की ATM, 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 ATM options क्या होता है कब expiry होती है क्या होता है अगर basic knowledge नहीं है तो पढ़े internet से देखे बहुत सारा content available है अगर आपको content कहां से पढ़ना क्या करना ये जानना है तो मुझे आप WhatsApp मैसेज कर सकते हैं मैं आपको resources दे दूँगा books दे दूँगा articles दे दूँगा कि आहां से पढ़के आप सीख सकते हैं जान सकते हैं और फिर trading शुरू कर सकते हैं याद रखे हमेशा trading अलगो ट्रेडिंग कोई पैसा चापने की machine नहीं है मेरा software हमेशा एक learning बहुत जरूरी होती है software में जो मैंने भी parameters आपको समझाएं उनका understanding बहुत जरूरी होता है software को profitable दंग से चलाने के लिए और एक system बनाना और discipline तरीके से software चलाना भी काफी important aspect होता है profitable trader बनने का आप यह expectation के साथ मत आईए कि रातो रात आप अमीर बन जाओगे trading से नहीं यह नहीं होने और ना मेरे software में capability हैं ना किस चीजी trader के पास होती है जब trader सीखता है पढ़ता है चीजे learn करता है experience करता है और फिर जो भी सीखिवी चीजों को discipline के साथ implement करता है तब एक अच्छा कासा profitable trader consistently profit करने वाले trader बन पाता है उसके बिना आपको जो भी सपने लोग दिखाते हो या trading related कहीं भी pages या कहीं से दिखाते हो कि share market में तो पैसा double triple हो जाता है तो वो चीजे गलत है आपसे हाथ जोड के बोलता हो कि वैसी चीजों के पीछे मत बागे जल्दी अमीर बनने के पीछे मत बागे क्योंकि ऐसे रास्ते होते तो सब करोड़ पती बनके बैटे होते अगर किसी को यह चीज आती तो वो आप आपके पैसे नहीं बढ़ा था खुद के पैसे पहले double करता उसके बाद आपको मदद करता तो हर चीज को किसी भी trading setup को even मेरे software को पहले जानिए सीखिए समझे और फिर अपने capital पे implement कीजिए और discipline के साथ चलाइए तो मैं आपको एक बहुत ही अच्छा steady profit होगा इसका promise कर सकत तो यह था हमारा वीडियो जिसमें हमने आपको software के बारे में बताया आपको हर parameters की जानकरी दी अगर आपको कुछ भी doubt हो आप हमें बताइए वीडियो को like कीजिए share कीजिए channel को subscribe कीजिए मिलता है अगले वीडियो में तब तक के लिए thank you धन्यवाद और happy trading हुआ आपको अपको